प्रिय दोस्तों नमस्कार। आज की इस वीडियो में हम पढ़ेंगे S को स kab padhte hai, S को स kab padhte hai। देखिए, यदि किसी शब्द के अंत में, यदि किसी शब्द के अंत में टी, पी, पी और एफ आए, यदि किसी शब्द के अंत में T, P, P, F, I और उसके बाद एस हो तो वहाँ पर S को स पढ़ा जाएगा, S को स पढ़ा जाएगा। उदाहरण के लिए यहाँ पर लिखा है, शब्द के अंत में पी है और उसके बाद एस आ रहा है, तो यहाँ पर एस का उच्चारण स होगा, तब इस शब्द का संपूर्ण उच्चारण होता है लिप्स। ठीक उसी प्रकार यहाँ भी शब्द के अंत में पी ई है जो हमारे इस नियम का पालन करता है और अंत में एस भी है, तो यहाँ पर एस का उच्चारण स होगा, तब इस शब्द का संपूर्ण उच्चारण होगा होप्स। ठीक उसी प्रकार यहाँ भी शब्द के अंत में एफ है जो हमारी इस नियम का पालन करता है और अंत में एस भी है, तब इस एस का उच्चारण स होगा, तब इस शब्द को हम पढ़ते हैं ओप्स। इसका अर्थ होता है ओंठ, होप्स का अर्थ होता है आशाएं, रूप्स का अर्थ होता है छतें। अब इसकी परिभाषा पर चलते हैं। देखिए, यदि किसी शब्द के अंत में T E, P, P E, F हो और उसके बाद एस हो तो वहाँ पर S को स पढ़ा जाता है, जो कि आपके सामने है लिप्स, होप्स, रोप्स। इन तीनों उदाहरणों को आपको अच्छी तरह समझा दिया गया था। इस वीडियो में इतना ही। Thank you, have a nice day.